नवरात्रि में अखंड ज्योति जलाने के लाभ। सबसे पहले आपके मन में विराजते ईश्वर को मेरा प्रणाम। माता रानी आपकी झोलियां भरे, आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि और शांति का वास रहे। भक्तों, यदि आपने अपने घर में अखंड ज्योति जलाई है तो इसके बहुत से फायदे होने वाले हैं। इससे पहले मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि अखंड ज्योति कैसे जलानी है और एक वीडियो में बताया था कि अखंड ज्योति जलाते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना है, अखंड ज्योति में कौन-कौन सी चीज़ें जरूर डालनी चाहिए और क्या क्यों डालनी चाहिए। एक वीडियो में बताया था कि अखंड ज्योति की सेवा आपको कैसे करनी है। अगर आपने घर में अखंड ज्योति जलाई है तो सेवा वाली वीडियो जो है जरूर आप देख लीजिए। और आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि अखंड ज्योति जलाने के फायदे क्या-क्या है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप नवरात्रि में अपने घर में माँ दुर्गा के नाम से अखंड ज्योति जलाते हैं तो आप समझ ले कि उस अखंड ज्योति के रूप में माँ दुर्गा आपके घर में वास हो जाती है, माँ दुर्गा का वास हो जाता है। तो जब आप माँ दुर्गा जो है आपके घर में खुद स्वयं आ जाती है तो समझ लीजिए कि आपके घर से कितनी बुराइयां जो है दूर हो जाएगी। तो अखंड ज्योति का सबसे पहला फायदा तो यही है कि आपके घर से हर तरह की नेगेटिविटी जो है दूर हो जाती है। और जब तक 9 दिन तक अखंड ज्योति आपके घर में जलती है तो धीरे-धीरे घर की सारी नेगेटिविटी, सारे दोष बुराइयां दूर हो जाते हैं। घर में लगी किसी की बुरी नज़र जो है, करा किराया, टोना टोटका सब जो है हट जाता है। अब सुनिए अखंड ज्योति जलाने का दूसरा लाभ। माँ के नाम से अखंड ज्योति जलाने से आपके घर में अगर कोई स्थायी वास्तु दोष भी है तो वो वास्तु दोष का बुरा प्रभाव भी समाप्त हो जाता है। आपका वही घर जो वास्तु दोष के कारण आपके परिवार पर बुरा प्रभाव जो है दिखा रहा था बहुत ज़्यादा, वही घर अब आपके परिवार पर अच्छा प्रभाव जो है दिखाने लगता है। आपके परिवार वास्तु दोष के कारण हो रही समस्याएं जो है वो दूर होने लगती है आपके परिवार से। तीसरा लाभ है शुभ ऊर्जा का प्रभाव। अखंड ज्योति जलाने के साथ साथ आप दिन में 2 बार पूजा भी करते हैं और इससे आपके घर में एक विशिष्ट शुभ ऊर्जा का प्रभाव होने लगता है। इससे घर परिवार में परिवार के सभी सदस्यों में शुभता आने लगती है, शुभता आती है। आपके कर्म और उनके फल दोनों में भी शुभता हो जाती है। चौथा लाभ है मनोकामना का पूर्ण होना। आप जिस मनोकामना को बोलकर संकल्प करके अखंड ज्योति प्रज्वलित करते हैं, माता रानी के आशीर्वाद से आपकी वो मनोकामना अवश्य पूर्ण जो है हो जाती है, जरूर पूर्ण हो जाती है। पांचवा लाभ, आपके प्रश्न का उत्तर। अधिकतर लोगों के मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि नौ दिन तो अखंड ज्योति जला ली, माँ अम्बे की कृपा भी प्राप्त कर ली, लेकिन इन नौ दिनों के बाद क्या? तो मैं आपको बता दूं कि नवरात्रि में घर में अखंड ज्योति जलाने से आपके घर परिवार पर पूरे साल माता रानी की कृपा जो है बनी रहती है। छठा लाभ है शुक्र ग्रह का शोधन। जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि आपको ज्योति के अंदर घी में थोड़ा सा कपूर डालना है और ज्योति में कपूर डालने से शुक्र ग्रह का शोधन भी हो जाएगा और आपको ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। साथ ही ये आपके घर की नेगेटिविटी को जो है दूर कर देगी, जल्दी खत्म कर देगी। इसके अलावा घर परिवार पर बुरा साया नहीं पड़ता। देसी घी और कपूर की खुशबू से आपका नर्वस सिस्टम जो है वो भी सही रहता है, स्वस्थ लाभ मिलता है। और हाँ, ज्योति में थोड़े से चावल डालने से घर में सुख समृद्धि का, का वास होता है, सुख समृद्धि आती है। मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप भी घर में अखंड ज्योति अवश्य जलाएं। यदि आपने अखंड ज्योति नहीं जलाई है तो आपको क्या करना चाहिए, ये मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो अब आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब मैं अगला वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। कमेंट बॉक्स में आपको क्या लिखना है, जय माता दी। और अगले वीडियो में मैं ज़रूर मिलूंगा आपके साथ नए प्रोग्राम के साथ। तो आप कमेंट में लिखिए जय माता दी, जय भैरव बाबा की, जय भोलेनाथ।